यह सर, यह तो वही है, पैसे वली, आपने फ्री दै में इंको सभी बस्पूला करवा देना और अच्छे से समझा भी देना, ओक्य सर, बॉइस, जाए बेठे, आरविन, अरे, आरविन, मिस्टर आरविन, बुला रही है, सर ने जो कहा, तुमने सुना, नहीं क्या कहा, तुम्हारी कुछ क्लासेज मिस हो गई है, तो तुम मुझे बढ़ाओगी, हाँ, लेकिन अभी नहीं, क्लासेज शुरू होने से पहले एक गंटा, और क्लासेज खत्म होने के बाद सिर्फ एक गंटा, ओके, अरविन, अगर कुछ इंपोर्टेंट बताना पड़ा तो, तुम् तुम्हारा नंबर, मुझसे मेरा नंबर मांग रही है, यादा मैने क्या का था, लाइफ बहुत चोटी है, एक दिन तुम मेरे पास आओगी, और खुद मुझसे मेरा नंबर मांगोगी, यादा न, देख लिया, आज, वो दिन आ गया, तो ठीक है, तुम जाकर किसी और से म 297-019, तुम्हारा नाम क्या बताय था, निकम्मी, नागिन की बेटी, ऐस कुछ तो था, इस कुछ तो था, इस नेहा, नेहा, सब मुझे प्यार से अभी कहते है, अरे चलोट, हाट बच गए, किदर जाना है, नेहा ने बढ़ाई के लिए बुलाया था, चलोट, हाट बच अच्छा तो अब तु ये पूरा कोर्स कंप्लीट करना चाहता है, अम्बा करना चाहता है, गोल्ड मेडल लेना चाहता है, बदी सी टोपी पहना चाहता है, वो कोट पहना चाहता है, और फोटो खिचवा कर अमेरिका जाना चाहता है, डूड, I know everything, मुझे अची तरह पता ह तो क्यों जा रहा है, जा तो मेरे इसी का पड़ ले, मैं सोजाता हूँ, इस कड़क गदे पर मुलान नहीं दाती है, लाया, सोजा, अलसी, नहा, सॉरी नहाप, छे बज़ ऊड़ गया था, पर टंकी में पानी नहीं चड़ा, इसलिए लेट हो गया, कल से आद रखना, एट उक्लॉक मतलब, शार्प एट उक्लॉक पहुचना है, नहीं पहुचे, तो सर को बोल दूगी, तो क्या कल से उने भी बुलाओगी, बहुत ही सड अब और जिएशन ख्रीएशन थी, उसके बाद क्या था? वहलो, मैं जो समझा रही हूं, तुम्हें समझ में आ रहा है? तो बता, अब तक क्या क्या समझा है और था? तुम इंडिया की सामाजिक और आर्थिक समस्या के बारे में बता थी जिसकी वज़ा है ये ब्लुड्रेस मतला ब्लुप्रिंट और वो डिमांड बढ़ती है तो सप्लाइ घट्टी है जिसकी वज़ा से येरिंग्स और जिदेपी ब्लाक मनी के वज़ा से किर गई जिसकी वज़ा से वो एकॉनमी में पावर नहीं रहा जिसकी वज़ा भी ब्लाक मनी ही है इसलिए सर्कार के जिमेदारी है कि वो सोचे इन इना, खोटों के बारे में, गरीबों के बारे में, देखो, अपना दिबाग जगे पर रखो, तुम्हें पढ़ाने का मुझे कोई खास शौक नहीं है, सर ने काया है, इसलिए पढ़ा रही है, नेक्स्ट टॉपिक, अरे, तुम गए क्यों नहीं? तुमने कहा था, कॉलेज के बाद पढ़ा होगी, इसलिए वेट कर रहा था, गॉड, I'm so sorry, मैं तो भूली गई, शांती का बर्ड़े है ना, तो मैं होस्टल चली गई थी, अभी तो बहुत ज्यादा लेट हो गया है, हम लोग कल सुबर पड़े अभी, तुम जाओगे कैसे? पैदल जाओँगा, पैदल जाने वाले हो, पर क्यों? बस इस टाइम से चलती है, साड़े चार वाली चली गई, अगली जो है वो शायद आठ या साड़े आठाईगी या उससे भी लिट, इसलिए पैदल जाओँगा, वैसे तुम रहते अभी पेटा, अभी पेटा, बारिश होने वाली थी, इसलिए मैंने तुम्हारे कपड़े उतार कर रहती है, आप मेरे कितनी हेल्प करती हो, थैंकी वरी मच, आउना, कम, ये है मुझ अमीर का खरीब खाना, सर ने तो कहा आता तुम यूएस से आयो, पर तुम यहां क्यों आते हूं, डाइड, हर एक की लाइफ में डाइड हीरो होते हैं, लेकिन मेरे लाइफ में एक ही विलन है, मेरे डाइड, पैसों के भूके हैं वो, बचपन से लेकर आज तक सिर्फ एक ही काम किया, धेर सारे पैसे कमाना, कभी अपने बेटे के सर पे प्यार से हाथ भी नहीं फेरा, यहां तक कि अपने हाथ से प्यार से दो निवाले तक नहीं किला है, बाप तो क्या पती का भी फर्स पुरा नहीं किया, हर रोज नशे में खर लौटते थे, और फिर, गुड़ नाइट, उस तनाव के माहौल में बस, किताबे मेरा साहरा थी, यह किताब ना देख ले, इसलिए मैं हर वक्त कॉलेज की लाइबरेरी में ही रहता, माहा पुरुष कहते हैं, नेकी कर धरिया में डाल, और उस नेकी के धरिया को खरीदने का सपना मेरे डैड ने बना लिया, तब ही से, मैंने फैसला कर लिया, कि मैं डैड की तरह खरीब को नहीं लुटूँगा, इन फैक्ट, अमेरिका में मैं लड़ा भी बहुत, मेरा मतलब इनसाफ के लिए लड़ा, इसलिए जेल भी जाना पड़ा, और डैड ने पैसे बचाने के लिए जमानत नहीं दी, इनकलाब जिन्दाबाद, इनकलाब जिन्दाबाद, पैसो का इतना बुरा असर पढ़ता देख, मुझे पैसो से नफरत हो गई, लेकिन मेरे डैड नहीं बदले, उनका पागलपन और बढ़ता गया, इसलिए मैं वो सब कुछ ठुकरा कर यहां पर आ गया, मेरी सोच देखकर, मेरा कजिन भी इंस्पाइर हुआ, उसने का भाई, मुझे भी नहीं चाहिए दौलत, अपने पैरों पर खड़े होंगे, इंडिया जाएंगे, एंबिया करेंगे, एक आम आदमी बनेंगे, क्योंकि आम आदमी ही सुकून से जीता है, नौट अंकी, यह तो बहुत ही इंस्पाइरिंग है, पेरेंस की कोई फाइनांशिल मदद लिये बिना तुम अपने पैरों पर खड़े होने की कोशिश कर रहे हो, I really appreciate you, थैंक यू, मैं जब अमेरिका से ने आया था, किसी को जानता नहीं था, इसलिए दोस्ती करने के लिए तुम से नंबर मांगा था, लिकिन, तब मचे तुम्हारे बारे में कुछ भी तो नहीं पता था, इसलिए, चलो अब तो तुम समझ गए, मेरा इंटेंशन खलत नहीं था, मैं तो बच्पन से ही लड़कियों की इज़त करता हूं और करता रहूंगा, I'm, I'm really sorry about that. No, that's okay. Okay then, bye. Bye. Avi? Huh? Friends? Yes, of course. Okay then, bye. Bye. Bro, ये सब क्या था? America में एक रैश कोस किया था, था दस मिनिट में लड़की को बातली में अतारने का. America में? Aha. Suppose आपको कहीं बैंक से लोन लेना है, आप अपने आइडियाज लेकर बैंक के पास जाते हैं, लोन लेने के लिए, बैंक आपको लोन लेने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि आपके आइडियाज में उसको अपना रिटर्न दिखता है, लेकिन आपका hidden agenda कुछ और है, आप कुछ और काम के लिए लोन लेना चाहते हैं, लेकिन आप अपने उस काम को करने में असफल हो जाते हैं, अब आप सोच रहे हैं कि अब मैं लोन कैसे चुगाऊंगा, क्योंकि आपके पास तो लिक्विडिटी है नहीं, ऐसे में आप जो करेंगे, क्योंकि आपके क्योंकि नहीं तो आप लोन की पेमिंट कैसे करेंगे, ऐसे में आपके मन में ये ख्याल आ सकता है, क्योंना माइकल मालिया जैसा बना जाया है, हाँ? सर, ये क्या है स्वाती, तुमने अब तक अपनी सेमेस्टर की फीस नहीं भरी, सबको कहा गया था कि 25 तारिक तक यहां फीस आ जानी चाहिए, अब ना तुम्हें हॉल टिकेट मिलेगा, ना तुम्हें एक्जाम दे पाओगी, अब तुम जा सकते हो, सर, थोड़ी प्रॉब और मेरा काम है मैनेजमेंट के ओडर को फालो कर रहा है, तुम जा सकते हैं, तुम्हारा नेक्स टॉपिक है, फाइथाफ़जन रुपीस अकाउंट में आ ले है, अब इसमें क्या होता है, कि हम जब भी कोई लोन लेने जाते हैं, कोई ना कोई चीज भी रखते हैं, इसी को हम सिक्यूरिटी कहते हैं, इसी सिक्यूरिटी पर हमें लोन मिलता है, बैंक हमें लोन ना देने पर यही सिक्यूरिटी जब्त कर लेती है, और इसी अनालेसिस को हम सिक्यूरिटी अनालेसिस कहते हैं, तो यह काफी इंपोर्टन सब्जेक्ट है, इसे अच्छी तरह से समझ चलिए आज के लिए इतना काफी है एक मतलब बचट के बाहर में जाना समझा एक लाज है एक अए पिक और सर ने यह हम उन्मोर हम कम से कम ने तो चाहिए इसका मतलब हम सुधर हैं हम सुधर रहे हैं देश भी सुधर देख रहे है पापा हमारी सोच बदल गई है हम सुधर भी रहे हैं हम के इतना सुधर गए ना सही बोल लेकिन तू नेहा के मामले में नहीं बदल रहे हैं तुझे पांच जार ले रहे हैं नहा मैं और बाशा पढ़ाई कर रहे हैं क्या ऐसा क्या ठीक है मैं अभी आ रहा हूं अरे इतने रात को क्या अभी थोड़ी पढ़ाई कर रहा है यह वो नहा की दोस्त है ना स्वाथी वो स्कॉलर उसने फीज नहीं भरी तो कॉलिज ने उसे निकाल दिया आत्मा अत्या करने के खुशिश की चल जल्दी चल तुब भर के जल्दी आजा इस वक्त मैं हॉस्पिटल में हूं भाईया लड़की अब खत्रे से बाहर है अगर मीडिया वाले आये तो मैं बात संभाल लूगा अचा ठीक है चकरवर्ती वहां पहुंच रहा है उसके हॉस्पिटल का खर्चा हम देंगे उसकी MBA की पूरी फीस हम देंगे मगर किसी भी हाल में ये खबर बाहर नहीं आनी चाहिए आगे सब मैं देख लूँगा ठीक है भाई जो हुआ उसे भूल जाओ किसी से कुछ कहने की जरूत नहीं है मेरी बात समझ में आई तुम यहां क्या कर रहे हो हां तुम्हें इससे मतलब हमारी कॉलेज की एक लड़की मुसीबत में है और तुम उससे सपोर्ट करने के बजाए यहां मैनेजमेंट की चापलूसी कर रहे या फिर वो लोग जिन्होंने यहां पर तुम्हें जूटा दिला से देने भेजा है नहां भारगव भाया के बारे में एक शब भी और कहा तो अच्छा नहीं होगा उसके फेके हुए टुकडू और डारू की आदत हो गए तुम्हें इसलिए ऐसा बोल रहे हो तुम्हें क् कि भटी हुई है इसलिए उसने तुम्हें यहां पर भेजा है लेकिन बाकी स्टूडेंस का क्या जो फीस नहीं जमा कर सकते उनका क्या करना है वो भाया देख लेंगे स्टूडेंट यूनियन ये तै कि मामला यहीं खत्म हो जाए कोई यूनियन इस मामले में अपनी टांग कि पैसा अच्छे अच्छों की बोलती बंद कर देता है पहले पैसे की कीमत सीख फिर आकर मुझे लेक्चर देना कि क्या बुला